नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी मित्रों का मेरे YouTube channel allnextexam में। तो दोस्तों, हम कर रहे थे psychology के आपका मॉक टेस्ट। तो ये मॉक टेस्ट जो रहने वाला है, आज हम इसकी सेकंड लेक्चर है psychology की। कल हमने 60 क्वेश्चन किए थे, आज भी मैं कोशिश करवाऊंगा आपको कि मैं 60 या फिर 90 क्वेश्चन आपको करवाऊं। ओके, तो स्टार्ट करें। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the concept like introspection and conscious experience are associated with. जो हमारे कॉन्सेप्ट हैं, जैसे कि आपका इंट्रोस्पेक्शन का है, फिर कॉन्शियसनेस का है, कॉन्शियस एक्सपीरियंस का है, वो किससे एसोसिएट करता है? हमारा फंक्शनलिज्म है, बिहेवियरिज्म है, स्ट्रक्चरलिज्म है या फिर गेस्टाल्ट psychology है। तो सारे हमारे स्ट्रक्चरलिज्म के ये पार्ट रहते हैं सारे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for the first time the word psychology was introduced by. सबसे पहले जो psychology का वर्ड था वो किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो ये रोडोल्फ, रोडोल्फ गोयल के कोकले, ठीक है, गो-, गोयल के आर जी ऐसे याद रखें इसको ना। तो psychology का सबसे प्रथम वर्ड जो है इन्होंने, अ, क्या किया, कॉइन किया। उसके बाद जो थे बहुत सारे लोगों ने psychology पे अलग अलग अपनी फिलोसफी दी, वो आप सब लोग, सब लोग पढ़ चुके होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, thought process is the main component of, of dash perspective. अब जो आपका थॉट प्रोसेस रहता है वो मेन कंपोनेंट रहता है कौन से पर्सपेक्टिव का, गेस्टाल्ट का, फिर बायोलॉजिकल, ह्यूमनिस्टिक या फिर कोग्निटिव। तो थर्ड का ऑप्शन नंबर है कोग्निटिव, ठीक है। थॉट प्रोसेस से हम क्या करते हैं, अपने कोग्निटिव यानी कि संज्ञानात्मक विकास की ओर जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। देखिए psychology का ये मैं करवा रहा हूँ, इससे पहले जो प्लेलिस्ट बनी psychology की आपकी, उसमें बहुत सारे क्वेश्चन करवाए मैंने प्रीवियस ईयर के, तो वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, तो उनको भी साथ साथ में ज़रूर देखें, ठीक है। और आपको कुछ चेंजेस चाहिए वीडियोज़ में तो भी मुझे कमेंट कर दे, बता दे कि सर इस, इस तरह का हमें थोड़े से चेंजेस चाहिए, तो मैं आपको करवा दूंगा। नेक्स्ट हमारा the modern psycholinguistic theory was developed by. जो मॉडर्न साइकोलिंग्विस्टिक थ्योरी है वो किसके द्वारा डेवलप की गई थी? क्या है? साइकोलिंग्विस्टिक थ्योरी। जहाँ पे आपको पता है कि लिंग्विस्टिक वर्ड आ गया तो वहाँ पे आपको चुपचाप क्या करना है, चॉम्स्की लगा देना है यहाँ पे इनके अकॉर्डिंग, ठीक है। चॉम्स्की आ जाएगा इसका आंसर, साइकोलिंग्विस्टिक। फिर मैंने आपको बताया था, अ, वाइगोत्स्की, वाइगोत्स्की जहाँ पे आपको स्ट-, क्या बोलते हैं हमारा एस सी एल यानी कि सोशल, कल्चरल और लैंग्वेज की बात होगी, वहाँ पे आप क्या करेंगे, चुपचाप वहाँ पे आपको क्या लगा देना, वाइगोत्स्की लगा देना और कुछ नहीं सोचना वहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा self actualisation is proposed by. जो आपकी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है वो किसके द्वारा प्रपोज की गई थी? चार ऑप्शन है आपके पास, तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर रहेगा आपका इसका, अब्राहम मैस्लो, बी आंसर इसका, इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to the Darwin the variation in the behaviour passed from the one generation to another generation is due to the, तो ये उन्होंने बात की थी हमारी सारी नेचुरल सिलेक्शन इनहेरिटेंस की बात की थी, सॉरी, ठीक है। तो उन्होंने क्या बात की थी, इन्होंने बात की थी कि जो हमारे बिहेवियर पास होता है एक जनरेशन से लेकर दूसरी जनरेशन को, उसको हम क्या कहते हैं, इनहेरिटेंस कहते हैं, ठीक है। जो आपके फादर से या फिर मदर, फादर और मदर से आपके बच्चों में आपके जो गुण आते हैं उनको हम इनहेरिटेंस कहते हैं, ठीक है। थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन इन्होंने, इन्होंने, इन्होंने दी थी। और use and disuse of organ जो थ्योरी थी वो किसने दी थी आपके, किसने दी थी, सो, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, children often learn the habit of telling lies when the discipline is. आपके बच्चे जो हैं वो उनमें हैबिट डेवलप हो जाती है जिसमें वो बच्चे झूठ वगैरह बोलना स्टार्ट कर देते हैं, तो वो क्या रहेगा, मतलब क्या रहेगा उसका आंसर? तो सेवन्थ का ऑप्शन नंबर रहेगा ए, अथॉरिटेटिव रहेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहेगा। एक मिनट मैं पहले एयरप्लेन मोड ऑन कर लेता हूँ। चलो हमारा क्वेश्चन नंबर एट आ गया हमारा। It is the extent to which a test measure it purports to the measure. अच्छा ये वही क्वेश्चन आ गया, तो हम उसकी वैलिडिटी की बात करते हैं उसमें कि आपका टेस्ट वैलिड है या नहीं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, dash refer to the development of the individual with all his और हर पोटेंशियल। मतलब जब भी आपका टोटली आपका फुल पोटेंशियल से जब आपकी डेवलपमेंट होती है तो उसको हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे उसको? तो नाइन्थ का ऑप्शन नंबर ए है यहाँ पे, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है इसका। नेक्स्ट है, dash may be defined as the tendency to choose one activity in preference to another. अब ये किसकी बात आ गई, जब आप क्या करते हो एक चीज़ से शिफ्ट होके, फॉर एग्जांपल अगर आपको मैंने बैट पकड़ाया तो आप थोड़ी देर बैट से खेलोगे, लेकिन तभी आप मैं आपको गाड़ी पकड़ा दी तो आप फटाफट क्या बच्चे क्या करते हैं, फटाफट गाड़ी की तरफ भागते हैं। तो ये किसकी बात करेंगे, इनके इंटरेस्ट की बात आती है। आसान आसान क्वेश्चन था ये ना, उसके उसकी किसकी बात आ गई, इंटरेस्ट की बात आ गई। So next question is, next question से पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें यार, और जो चैनल से शेयर कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, अपने अपने ग्रुप्स में शेयर कर दो, जितने भी आपके स्कूल कॉलेज के ग्रुप हैं उनमें शेयर कर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Stephen Kalk has suggested that intelligence consists of dash that are dash based are linked on linked to the context. तो इसका सही आंसर रहेगा option number A, multiple ability that are biologically based and linked in the context. Option number A सही आंसर रहेगा इसका। अगला अगला क्वेश्चन है हमारा, personality, bodily knowledge and musical are intelligence to concern, intelligence of concern to. तो सारी जो है वो किससे कंसर्न करती हैं सारी बातें, पर्सनालिटी, पर्सनल होगी आपकी, बॉडली नॉलेज जो भी रहेगी, या फिर म्यूजिकल जो भी आपकी नॉलेज रहती है वो किसके ऊपर किससे कंसर्न है। तो ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर बी है गार्डनर के, इसने मतलब इसके इंटेलिजेंस के ऊपर कंसर्न है। नेक्स्ट है, what role does the basic processing mechanism play the Anderson theory. कौन सा रोल जो है वो बेसिक प्रोसेसिंग का मैकेनिज्म का प्ले होता है एंडरसन की थ्योरी के अकॉर्डिंग। तो थर्टीन का ऑप्शन नंबर है C option, implement it's implement thinking. देखो क्वेश्चन जो है वो बड़े गंदे गंदे क्वेश्चन आए हैं आज, लेकिन उनको कर लें क्योंकि आपके सिलेबस में psychology ही नहीं आती है, थोड़ी सी आपको पेडागोजी भी आती है, फिर टीचिंग लर्निंग एबिलिटी कुछ ऐसा, ठीक है, वो भी आती है, टीचिंग लर्निंग कुछ इस तरह का भी आता है, तो वो भी आपको इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, in Sternberg triarchy theory of intelligence the solution of an analogy analogy its in item involves. तो जो सॉल्यूशन रहता है आपका एनालॉजी का वो उसमें मतलब क्या क्या रहता है, तो फोर्टीन का ऑप्शन नंबर ए है आपका एनकोडिंग प्रोसेस और कंपैरिजन प्रोसेस, ठीक है, ये है आपके Sternberg triarchy triarchy theory, option number A सही आंसर है इसका। नेक्स्ट देखेंगे हम, Research show that the following does not contribute to teachers effectiveness. तो इनमें से कौन सा टीचर की इफेक्टिवनेस को कंट्रीब्यूट नहीं करता है? तो 15 का ऑप्शन नंबर सी है, ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मतलब कितना का एक्सपीरियंस है। देखिए आईसीटी का काम तो आजकल बहुत ज़्यादा है, कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं होंगे तब तो होगा नहीं, आपका नॉलेज जो है ट्रांसफ़र ही नहीं होगा। और फीडबैक तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फीडबैक के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा कि बच्चे जो हैं कि कितना पढ़ रहे हैं, क्या उनमें कमी आ रही है, क्या उनके आपको पढ़ाने में दिक्कत है, वो कमी। तभी मैं आपको बोलता हूँ कि फीडबैक दिया करो, दैट इज़ वाई कि थोड़ा सा इंप्रूवमेंट हो सके, वरना तो मैं ऐसे पढ़ाता रहूँगा, सीधा क्वेश्चन बोल के सीधा आपको करवाता रहूँगा। नेक्स्ट है which of the following statements best define the maturation. कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सबसे बेस्ट डिफाइन करती है मैचुरेशन को? ऑप्शन नंबर बी सही आंसर रहेगा। It is the automatic biological development of the body that naturally unfold over time. Option number B सही आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सो अवर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the characteristics of Chomsky's theory. Chomsky's theory की कौन सा कैरेक्टरिस्टिक्स है यहाँ पे आपका? तो वो रहेगा आपका, हम्म, इनमें से तो आपका 17 का आंसर है आपका B, D option, children have innate mental, mental grammar. ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। ओके, नेक्स्ट है failure to develop consist, consistent identity result in. Failure to develop consistent identity मतलब आपका फेलियर या आपका कंसिस्टेंट आइडेंटिटी बन जाती है, तो किसकी मतलब उसकी वजह से रिजल्ट इन किस, क्या आपका रिजल्ट चेंज क्या आएगा, मतलब उसकी वजह से आपका option number B role confusion आ जाएगा आपका। देखिए क्वेश्चन बहुत गंदे हैं ये, ये किसने भी ये वाला आपका मॉक टेस्ट जो है डाला है वो पेपर बहुत गंदा है ये, ठीक है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन फंस गए तो वो हालत ख़राब हो जाएगी। अच्छे क्वेश्चन है, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है detecting movement in spite of camouflage is easier for people who are. अब केमोफ्लॉज क्या होता है? केमोफ्लॉज होता है कि जैसे आप दू-, दूर से देखने, फॉर एग्जांपल है, अभी आपकी सेना की वर्दी चेंज हुई, उनकी जो यूनिफॉर्म थी वो चेंज हुई, तो क्यों हुई? अब उन्होंने ज़्यादा केमोफ्लॉज कर पाएंगे, यानी कि छिपने की क्षमता जो है उनमें ज़्यादा आ जाएगी। ठीक है, फॉर एग्जांपल आपका जो चमगादड़, क्या चमगादड़ नहीं, गिरगिट है, वो रंग बदलता रहता है, तो क्यों बदलता है? वो कैमोफ्लॉज करता है ताकि वो अपनी, अपने आप को अपने मतलब वातावरण में च-, मिला सके, छिपा सके। तो 19 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे, 19 का ऑप्शन नंबर जो है इन्होंने कोई आंसर नहीं दिया है, तो इसमें होगा क्या? Field dependent, both field dependent and field independent, neither field independent. तो आई थिंक फील्ड डिपेंडेंट होना चाहिए इसका, पर अभी इसका कोई आंसर क्लियर नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट है the people with moderate mental retardation would have the I Q in the range of. अब मेंटल रिटार्डेशन वाले हैं तो आपका इनमें से आंसर रहेगा आपका option number B. Mental retardation है तो कम से कम आपका 35 से उ-, 49 के बीच में आएगा ये। ठीक है, इतना भी ज़्यादा डम नहीं होंगे वो। Who gave the psycholinguistic theory, तो साइकोलिंग्विस्टिक थ्योरी इनमें से किसने दी थी? तो चॉम्स्की ने दी थी। ये हमने क्वेश्चन पहले भी किया है लेकिन घुमा के आया था। ठीक है, next according to the J B Watson Psychology is a science of, J B Watson के अकॉर्डिंग psychology जो है किसकी साइंस है, तो वो रहेगी ऑप्शन नंबर सी बिहेवियर की, सी इसका सही आंसर रहेगा। चॉम्स्की के अकॉर्डिंग है भाई बिहेवियर की, याद रखें ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कई बार। अगला प्रश्न है आपका, who defined the psychology as a scientific study of the activity of organism in the relation to its environment. किसने कहा था कि psychology जो होती है वो स्टडी, साइंटिफिक स्टडी रहती है किसकी, जो भी आपका ऑर्गेनिज्म की एक्टिविटी रहती है इन रिलेशन टू एनवायरनमेंट, मतलब एक्टिविटी किसके रिलेशन में, एनवायरनमेंट के रिलेशन में। तो इस वाली बातें किसने की थी, वुडवर्थ ने की थी। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर रहेगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who defined psychology as a science of immediate experience with consciousness being the main subject matter. तो ये बात किसने की थी, तो ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर है आपका, option number A E V Titchener. देखो इन, इन बातों को ना, जो आपके ऐसे स्टेटमेंट आती है ना, कहीं एक जगह लिख ले, काम आएगी आपको, मैं बता रहा हूँ, टैट ही नहीं देना आपको, आगे जाके आपको कमीशन भी फाइट करना है। नेक्स्ट है, which psychologist construct the first intelligence test. पह-, सबसे पहले इंटेलिजेंस टेस्ट किसने कंस्ट्रक्ट किया था, तो विनर ने किया था, विनर ने किया था, अल्फ्रेड विनर ने किया था। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर रहेगा इसका। अगला प्रश्न है हमारा, Ebbinghaus has done the pioneering experiment on. Ebbinghaus ने जो आपका सबसे पहला एक्सपेरिमेंट जो है किसके ऊपर किया था, तो वो किया था आपका मेमोरी के ऊपर। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर इसका। Who is the father of individual psychology. तो इंडिविजुअल psychology के जनक किसको कहा जाता है, तो अल्फ्रेड एडलर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो गया रहेगा इसका। अगला प्रश्न हमारा, लॉ ऑफ इफेक्ट, तो किसने किसकी लॉ थी ये, मैंने आपको बहुत बार करवाई बार क्वेश्चन, तो law of effect, law of आपका एक्टिविटी, तीन प्राइमरी लॉ दी थे वो थॉर्नडाइक ने दिए थे, ट्रायल एंड एरर की थ्योरी। नेक्स्ट है, archetype is a terminology, terminology associated with. Archetype की जो टर्मिनोलॉजी है वो किस चीज़ से एसोसिएट करती है, तो ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर ए है जंग से, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर रहेगा इसका। अगला प्रश्न, who is the valuable contributor in insightful learning. Insightful learning का मतलब किसने काम किया इनसाइट लर्निंग के ऊपर, तो कोहलर ने किया था ना, इनसाइट लर्निंग कोहलर, ठीक है। कोहलर और कोहलबर्ग में बहुत कंफ्यूज होता हूँ मैं खुद ही, तो कोहलर ने शायद अपनी आपकी वो थ्योरी दी थी इनसाइट थ्योरी, बोबो डॉल वाली ना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। गाइस इंटरफेस कैसा भी हो, पर मैं आपको सच मतलब बता रहा हूँ कि आपको ये बहुत काम आने वाला है। ये आपको जो भी आपको प्रीवियस ईयर करवाए हैं पहले मैंने, और जो अभी मैं मॉक टेस्ट करवा रहा हूँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। अभी आपके पास पंद्रह, पंद्रह के दिन है अभी ना, पंद्रह भी नहीं, अब तो फोर्टीन डेज बचे, तो तब तक फोर्टीन तो मैं बहुत सारे मतलब बहुत सारे लेके आऊँगा। और जो शाम को वीडियोज़ आ रही ना पॉलिटी पॉलिटी की, वो मैं बंद कर रहा हूँ क्योंकि उससे अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है। तो पॉलिटी को बंद करके मैं वहाँ पे केमिस्ट्री और फिजिक्स ही करवाऊँगा, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ही करवाऊंगा प्रीवियस, और आपको मॉक टेस्ट या फिर प्रीवियस ईयर करवाऊंगा ताकि आपका भी टाइम वेस्ट ना हो। और क्योंकि इन्हीं की टेस्टों की तैयारी मैंने अच्छे से करवाई थी और उन वीडियोज़ के ऊपर रिस्पॉन्स भी नहीं आ रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Which of this is not a projective Projective test of personality measurement, तो इनमें से प्रोजेक्टिव मेथड जो है कौन सा है? देखिए इनका आपको पहले तो फुल फॉर्म याद रखनी है, जो भी आपका ये देखो टी ए टी टेस्ट के बस इधर पूछ लेते हैं टी ए टी टेस्ट, ठीक है। फिर इंक ब्लॉट टेस्ट जो है किससे रिलेटेड है, वर्ड एसोसिएशन टेस्ट किससे रिलेटेड है, सारी पर्सनैलिटी से रिलेटेड है। लेकिन 16 पॉइंट जो टेस्ट है वो आपका प्रोजेक्ट टेस्ट, प्रोजेक्टिव टेस्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर इसमें डी सही आंसर रहेगा इसका, ठीक है। इन्होंने क्वेश्चन की पूछा था कि प्रोजेक्टिव टेस्ट फॉर पर्सनैलिटी किसका नहीं है, तो 16 पॉइंट पी एफ जो टेस्ट है तो वो इसके लिए प्रोजेक्टिव टेस्ट नहीं है। नेक्स्ट है which unit is use to measure the hearing capacity, तो डेसिबल यूज होती है, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर इसका। During the conception period between 2 to 8 weeks is known as, 2 से लेके 8 बरक जो रहता है वो हम उसको एम्ब्रियोनिक स्टेज कहते हैं, ठीक है, भ्रूण स्टेज, भ्रूण बनते हैं इसमें। Joy, anger, fear and surprise are called, तो ये इमोशंस है, ऑप्शन नंबर सी आंसर रहेगा। देखिए ये वाला जो मॉक टेस्ट है वो काफ़ी आसान है। The procedure in which existing schema is changed by the adding और inclusion of new information is called assimilation. ये मैं तो मैंने बहुत पता नहीं कितनी बार करवा दिया, वो वही, वही कि बिल्ली वाला पहले बच्चे चार टांगों वाला ब-, बच्चे को बिल्ली कहते हैं, तो वो उसके अंदर स्कीमा होता है। फिर आपको हम उसको बताते हैं कि चार टांगों वाला बच्चा भाई कुत्ता भी होता है, बिल्ली और जानवर भी होते हैं, बकरी भी होती है, भेड़ भी होती है। फिर उसके अंदर जो नई इन्फॉर्मेशन ऐड हुई इसको हम कहते हैं एसिमिलेशन। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर रहेगा इसका। नेक्स्ट है in which classification would a child with intelligence quotient 105 be placed. 105 आएगा किसी का आईक्यू, तो उसको हम कहाँ किस जगह पे प्लेस करेंगे, ये इन्होंने पूछा है। तो 6 का ऑप्शन नंबर है आपका नंबर सी, नॉर्मल और एवरेज स्टूडेंट ही कहेंगे, ठीक है। हम आपको पता है कि 120 तक, 110 तक, 120 तक हम नॉर्मल बच्चे ही कंसीडर करते हैं अलग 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 बुक्स में। Psychology has been considered a science since, अब psychology को हम एक साइंस मानते हैं कब से, सेवन्थ का ऑप्शन नंबर सी है, लेट अठारह सौ, अठारह सौ। अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट है the process in which randomly presented words are recalled in organised category wise manner is called. तो इसको हम क्या कहेंगे, जब आपके जो रैंडमली प्रेजेंटेड वर्ड है उनको हम रिकॉल करते हैं एक ऑर्गेनाइज कैटेगरी वाइज मैनर में, तो उसको हम क्या कहेंगे, ऑप्शन नंबर डी है, यह है category cluster, clustering, option number D सही आंसर है भाई आप। चलिए insight learning model is presented by, तो इसमें बंडूरा आ गया शायद नाइन्थ का ऑप्शन नंबर नहीं, इनसाइट थोड़ी मैंने आपको करवाई थी, को-, कोहलर ने करवाई थी, कोहलर ने, ठीक है। ये में मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कोहलर, कोहलबर्ग और बंडूरा इनकी थ्योरीज में, लेकिन मैंने आपको जो वन शॉट वाली वीडियो थी इसमें मैंने आपको अच्छे से करवाया है। नेक्स्ट है in which stage of Erikson's psychosocial stage of the development development a person experience crisis और conflict in infancy versus isolation. तो कौन से वाले स्टेज में होती है ये वाली सारी चीज़ें, तो अर्ली चाइल्डहुड में होती है सारी चीज़ें।
बी सही आंसर इसका। विच पेरेंटिंग स्टाइल, देखिए आजकल जो है पेरेंटिंग स्टाइल पे भी क्वेश्चन आ रहा है, तो पेरेंटिंग स्टाइल जितने भी हैं तीन पाँच सात हैं उनको अच्छे से कर लें। Which parenting style result in impulsiveness, तीन हैं चार हैं आपके पेरेंटिंग स्टाइल वैसे तो। तो, अ, which parenting style result in the impulsiveness, aggressiveness, lack independent ability to take decision and responsibility. तो इसमें से कौन सा पेरेंटिंग स्टाइल है जिसमें बच्चे इम्पल्सिव हो जाते हैं, एग्रेसिव वगैरह हो जाता है? तो ऑप्शन नंबर डी है अथॉरिटेटिव ऑटोक्रेटिक, यानी कि बच्चा इसमें मतलब एक तो दबाव में है, जब घर वाले जो है बच्चे को बहुत ज़्यादा दबाव में रखते हैं और उन पर ज़्यादा ध्यान भी नहीं देते। नेक्स्ट है who propose that language development is just like physical maturation, if given adequate care it just happen to the child. तो ये सारी बातें किसने की थी? तो ट्वेल्थ का ऑप्शन नंबर डी है, अ, चॉम्स्की ने की थी ये सारी बात। ठीक है, थोड़ी सी लैंग्वेज, साइको लैंग्वेज की बात करते हैं हमारे Chomsky. In which stage of moral development children begin to think that rules are driven from cooperation between the people and not coming from the authority. तो सारी बातें कौन से किसमें आती हैं? तो थर्टीन का ऑप्शन नंबर बी है आपका autonomous orientation, option number B सही आंसर रहेगा। In classical conditioning food is known as, यही बात आ गई। तो क्या है, स्टिमुलस तो है ही, लेकिन कौन सा स्टिमुलस है ये? अनकंडीशनल स्टिमुलस है आपका फूड। नेक्स्ट है हमारा who said that person with high IQ were not necessarily creative, creative ideas could come from the parents who did not have very high IQ. तो सारी बातें किसने की थी कि भाई ज़रूरी नहीं है कि I Q जो है वो I Q से बच्चे की क्रिएटिविटी भी आए। उन्होंने कहा था क्रिएटिव आइडियाज़ कहाँ से आते हैं, ऐसे पर्सन से, फ्रॉम ऐसे ऐसे पर्सन से आते हैं जिनका आई I Q नहीं होता है। तो फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर सी है, टर्मैन की ये कथन थे, टर्मैन, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, तो एक हमारे थे सिगमंड फ्रायड, तो उन्होंने तीन पार्ट दिए थे पर्सनालिटी के, इड, ईगो और सुपर ईगो। तो ऑप्शन नंबर बी सही आंसर रहेगा इसका। नेक्स्ट है dash is a central concept of Rogers theory. Rogers theory का सेंट्रल कॉन्सेप्ट क्या था? Option number C self is the central conception of the Rogers theory. अगला प्रश्न, a positive reinforcer is, positive reinforce कहते हैं रिवॉर्ड रहते रहेगा, एटीन का ऑप्शन नंबर सी रिवॉर्ड भी रहेगा, पॉजिटिव रीइंफोर्सर या फिर रीइंफोर्समेंट का type. Transfer of training is easier in, transfer of training जो है किसमें ईजी रहता है? Option number A, uh, similar situation में, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर रहेगा इसका। S T M stand for short term memory, S T M किससे रिलेटेड है आपका? शॉर्ट टर्म मेमोरी से ही है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है the oldest method use in the psychology is, observation method होता है शायद कि इंट्रोस्पेक्शन मेथड रहता है। इंट्रोस्पेक्शन मेथड जो है आपका ओल्डेस्ट मेथड, मेथड है psychology का।
ऑप्शन नंबर सही सही आंसर है भाई, बहुत कभी कभी तो इरिटेट कर देता है ये ऐप। नेक्स्ट है, which school of thought is in psychology try to identify the basic element of sensation, image और फीलिंग। तो कौन सा है? 23 का ऑप्शन नंबर ए है, स्ट्रक्चरलिज्म। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर रहेगा। तो अगला प्रश्न आपका क्या कहता है कि intelligence can be defined as, हम इंटेलिजेंस को किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं? तो option number C, the ability to think abstractly and learning from the experience. Option number C सही आंसर रहेगा। Which lobe of the brain involve the planning, decision making and some aspect of the language. तो कौन सा रहे-, रहेगा? फ्रंटल पोर्शन, पैराइटल, टेम्पोरल या फिर ऑक्सीपिटल? तो 25 का ऑप्शन नंबर है आपका ए, फ्रंटल लोब, सेरिब्रम का पार्ट होता है सारा ये। नेक्स्ट है कोकीन, निकोटीन, टोबैको आर। तो कोकीन, निकोटीन, टोबैको क्या है आपके डिप्रेशन या फिर हेलोसिनोजन है। 26 का ऑप्शन नंबर ए है, स्टिमुलेंट्स है, ऑप्शन नंबर ए से आंसर है। नेक्स्ट है when one tries to contribute one's own lapse on someone else this process is known as, तो इसको हम क्या कहेंगे? ऑप्शन नंबर सी प्रोजेक्शन कहेंगे। ओके, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है हमारा the average I Q of a person, तो 90 से लेकर 110 तक चलता है। ऑप्शन नंबर ए बहुत इंपॉर्टेंट है कि डल किसको कहेंगे, गिफ्टेड चाइल्ड किसको कहेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको दो तीन पॉइंटों को आप जरूर याद रखें। नेक्स्ट है in how many types did Sheldon divide the personality on the basis of body build. तो शेल्डन के ने किस तरीके से डिवाइड किया था मतलब बॉडी बिल्ड को? 29 का ऑप्शन नंबर बी रहेगा यहाँ पे, तीन तरीके में, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर रहेगा। Withdraw into one's self is a developmental disorder which is known as, withdrawal into one self, अपने आप से मतलब अपने आप को भूल ही जाना, तो इसको क्या कहेंगे हम इस बात को? तीस में का ऑप्शन नंबर बी है, ऑटिज्म कहेंगे, हम्म, ऑटिज्म ही कहेंगे, ठीक है। ये मैंने पहले भी करवाया था ये ऑटिज्म, उसमें मैंने नहीं क्या करवाया था पर, ठीक है, नहीं ऑटिज्म नहीं था वो, वो क्या था, अलेक्सा, वो अलेक्सा था। ऑटिज्म शायद रिपीटेटिवली बिहेवियर होता है वैसे तो, withdrawal into one self और development disorder which is known as autism. चलो ऑटिज्म बताया ना तो ऑटिज्म ही होगा, हाँ ठीक है। तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चन काफ़ी हैं। वीडियो को बहुत ज़्यादा प्यार दें, बहुत ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, तो फिर मोटिवेशन आता है, फिर लंबी लंबी वीडियो बनाने का भी मज़ा आता है, ठीक है। वीडियो को शेयर करें और अपने जितने भी आपके ग्रुप्स होते हैं ना, बी एड के ग्रुप्स है, कोई भी ग्रुप्स, तो वहाँ पे ज़रूर शेयर करें और उनको बोले कि आगे भी शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद होगा। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें यार, लाइक करने से थोड़ी सी मोटिवेशन आती है, ठीक है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।